है कि शाहजहां शेख के लोगों ने ईडी की टीम को तब तक उलझाए रखा जब तक शाहजहां शेख फरार नहीं हो गया और ईडी की टीम को खाली हाथ वापस लौटना पड़ा और तब जाके संदेश खाली की महिलाएं सामने आई और उन्होंने दावा किया कि शाहजहां शेख का संदेश खाली में इतना दबदबा रहा है कि उसने कई साल से महिलाओं की जमीन पर जबरदस्ती कब्जा कर रखा है और तो और महिलाओं के दावों के अनुसार शाहजहां शेख के गुंडे उन महिलाओं का यौन उत्पीड़न भी करते हैं, जिसके बाद पूरे देश में चर्चा छिड़ गई है। हालांकि इसके बाद इस पूरे मामले में राजनीति भी तेज हो गई है। इस पूरे मामले में बीजेपी पूरी तरह से नजर बनाई हुई है। फिलहाल ताजा जानकारी के मुताबिक बीजेपी ने इस पूरे मामले में डॉक्यूमेंट्री रिलीज करने का दावा भी किया है और दूसरी तरफ सीएम ममता बनर्जी ने दावा किया है कि इस मामले में अभी तक सत्रह लोगों को गिरफ्तार किया गया है, लेकिन मुख्य आरोपी शेख शाहजहां अभी भी फरार चल रहा है। अभी फिलहाल इस घटना पर बीजेपी राष्ट्रीय प्रवक्ता सुधांशु त्रिवेदी ने क्या कुछ कहा है, सुनिए।
ईडी जब शाहजहां शेख को गिरफ्तार करने गई थी और जिन लोगों ने उनके ऊपर अटैक किया था, जो सीधे तौर पे माना जाता है कि शाहजहां शेख के लोगों ने किया था, उस विषय के ऊपर कोर्ट का डायरेक्टिव उस विषय पे है, ये अलग विषय है। मतलब कल के दिन आप ये कह दें कि गाड़ी का ड्राइविंग लाइसेंस मेरा ना लिया जाए, इसके लिए निर्देश है, तो मैंने चोरी की या डकैती कर दी तो उसके ऊपर वो निर्देश लागू होगा। मैंने पुनः स्पष्ट किया है, महिलाओं के द्वारा लगाए गए आरोपों और उनकी एफ I R के संदर्भ में कोर्ट का किसी प्रकार का कोई निर्देश नहीं। पर आपके सवाल में एक और बात आती है, देखिए कैसे कैसे रतन इन्होंने इकट्ठा कर रखे हैं कि आर्थिक भ्रष्टाचार भी उन्हीं का है, ईडी का केस, पुलिस वालों पे पथराव कर।
चलिए, वक्त एक छोटे से ब्रेक का है, ब्रेक के उसके बाद चर्चा भी शुरू करें। और नेता कांग्रेस से हमारे साथ बने हुए हैं गौरव मिश्रा बीजेपी प्रवक्ता और सुमित मल्होत्रा टीएमसी नेता हैं। तीनों का बहुत बहुत स्वागत करना चाहूंगा। सबसे पहले सुमित जी आपके पास आना चाहूंगा। सुमित जी, बड़े सारे आरोप लग रहे हैं टीएमसी नेताओं पर, सरकार पर, ममता बनर्जी की सरकार पर। वजह क्या है और आखिर सरकार इसे एक्सेप्ट क्यों नहीं कर रही है? इस पूरे मामले को सरकार इसको गंभीर क्यों नहीं ले रही है?
शीतल जी देखिए, भाजपा का तो काम ही यही है विपक्ष के ऊपर आरोप लगाने का।
हम्म
जब खुद के ऊपर बात पड़ जाए तो कन्नी काट जाना, ये इनकी करनी और कथनी में अंतर है।
हम्म हम्म लेकिन सर, आप बंगाल में विपक्ष में नहीं है, आप पक्ष में हैं।
मणिपुर के ऊपर यह बात है
आपकी जिम्मेदारी बनती है वहां की जो चीजें हैं, वहां के जो मामले हैं उनको संभालना, और महिलाओं की इज्जत, महिलाओं के सम्मान की बात है।
शीतल जी, इससे पहले भी, ये कोई आज की घटना नहीं है संदेश खाली की, ये सात आठ साल पहले भी वहां पे इन्होंने करा था, भाजपा वालों ने इस तरीके से प्रोपेगेंडा करा था।
हम्म हम्म हम्म
और क्या हुआ? कुछ नहीं, नील बेटा सन्नाटा। चुनाव में इन्हें क्या मिला?
हम्म
ये केवल और केवल ये यही देखते हैं।
मुझे आप बताइए, मणिपुर के ऊपर क्यों नहीं बात करते हैं? राजस्थान में जो बवाला हुआ है अभी उन्नीस महिलाओं के संग में जो हुआ अत्याचार हुआ, उसके ऊपर क्यों नहीं बात करते हैं भाजपा?
हम्म हम्म
या और अन्य गोदी मीडिया क्यों नहीं बात करती है? क्यों डर लगता है कि कहीं सी बी आई डी ना आ जाए।
हम्म हम्म हम्म
तो ये करनी और कथनी में इनकी अंतर है, ये करने दीजिए। वहां की जनता सब जानती है, भली भांति जानती है कि हमारे पक्ष में कौन है कौन नहीं है। इन्हें मुंह की खानी पड़ेगी इस बार दो हजार चौबीस में भी, आप देखिएगा।
ठीक है ठीक है ठीक है। गौरव जी आपसे जवाब लूंगा, क्योंकि टी एम सी के नेता कह रहे हैं कि ये सब बी जे पी का किया धरा है, बी जे पी करवा रही है, बी जे पी का एक प्रोपेगेंडा है संदेश खाली के अंदर।
क्योंकि इससे पहले जातिगत जनगणना से लेकर।
हम्म चलिए, लगता है संपर्क जो है वो इस वक्त टूट चुका है, तकनीकी रूप से प्रॉब्लम हो रही है, लेकिन स्वामीनाथ जी हमारे साथ बने हुए हैं कांग्रेस के। स्वामीनाथ जी, क्या लगता है आपको, ये जो ममता सरकार अभी जो इस पूरे मामले को लेकर चुप है या इसको गंभीर नहीं ले रही है, और दूसरी तरफ बी जे पी हो कांग्रेस हो वहां जाना चाहते हैं लेकिन उन्हें भी रोका जा रहा है, इसके पीछे क्या समझा जा सकता है?
जी
क्या एक सोच है, क्या मानसिकता है कि वहां पर कोई नहीं जाएगा, जो हो रहा है वो हो रहा है?
देखिए शीतल जी, इस देश में जिस तरह से महिलाओं की सुरक्षा की बात कही जाती है और पूरे देश की बात होनी चाहिए।
हम्म
बंगाल में तो हो रहा है जो राजनीति ध्रुवीकरण के वजह से जिस तरह से ई डी और सी बी आई का इस्तेमाल सिर्फ विपक्ष के साथ किया जा रहा है, बाकी तो भारतीय जनता पार्टी में वॉशिंग मशीन लगा हुआ है मोदी जी का, जो आए एकदम नीट एंड क्लीन हो जाए और उसको मंत्री भी बनाए, चीफ मिनिस्टर भी बनाए।
हम्म हम्म स्वामीनाथ जी, पहले आप जी स्वामीनाथ जी आप बी जे पी पे बाद पे आइएगा, आप पहले अपना स्टैंड तो बताइए।
और रही बात, हाँ देखिए संदेश में जिस तरह से महिलाओं महिलाओं ने आरोप लगाया, महिलाओं के साथ जो हुआ, यह कृत्य देखिए किसी के लिए भी, किसी सरकार के लिए ठीक नहीं है।
संदेश खाली का मामला चल रहा है, उस पर अपना स्टैंड तो रखिए आप। हम्म
लेकिन हमारे जो टी एम सी के मित्र बता रहे थे, सबसे बड़ा कृत्य भारत में पहली बार हुआ जो नग्न करके मणिपुर में, आज तक प्रधानमंत्री वहां नहीं गए मणिपुर।
हम्म हम्म
ब्लू प्रिंट लाने की बात कही जा रही है, डॉक्यूमेंट्री बना दिखाने की बात कर रही है, कह रहे हैं।
स्वामीनाथ जी, स्वामीनाथ जायसवाल जी, आप मेरे सवाल का जवाब नहीं दे रहे ना।
और जो जिस तरह से
मेरे कहने का मतलब है कि कांग्रेस का क्या स्टैंड है संदेश खाली को लेकर? क्या कांग्रेस मानती है कि वहां पर गलत हो रहा है, महिलाओं के साथ अत्याचार हो रहा है या नहीं?
देखिए महिलाओं के सुरक्षा, देखिए महिलाओं के साथ जहां भी अत्याचार होगा वहां हम खड़े मिलेंगे, वहां भी हुआ है तो उसको तो मुख्यमंत्री ममता बनर्जी भी मान रही हैं, तभी तो अरेस्ट हो रहे हैं और जा रहे हैं।
हम्म हम्म
और ये हुआ है, घटना को नकारा नहीं जा सकता है।
हम्म
और घटना कहीं का भी हो, वो सब घटना को चर्चा करना चाहिए। चाहे बनारस में अभी प्रधानमंत्री जी किस तरह से भाषण दे रहे थे और प्रधानमंत्री जी के संसदीय क्षेत्र में जो गन पॉइंट में रेप किया गया आई I T के छात्रा को, और वही प्रधानमंत्री के साथ फोटो खींचा आई I T cell के उनके नेताओं द्वारा जिस तरह से रेप किया गया, वो तो घटना कभी चैनल पे दिखा ही नहीं कि किस तरह से, और एक अफसर की बेटी को लखनऊ में किस तरह से गैंग रेप होता है, वो सब घटना को दबा दिया जाता है।
हम्म हम्म ठीक है, मैं जवाब लेता हूं गौरव जी से क्योंकि समय थोड़ा कम है जी। ठीक है जायसवाल जी, समय बहुत कम है मेरे पास।
जो भाजपा प्रदेश के
ठीक है गौरव जी, जल्दी से जवाब दीजिएगा दोनों नेताओं का। दोनों घूम फिर के भारतीय जनता पार्टी पर आ रहे हैं और संदेश खाली के मामले पर कहा जा रहा है कि बी जे पी इसके पीछे है।
का उत्पीड़न होता है।
देखिए, बीजेपी की साजिश तो चल रही है पूरे देश में, विपक्ष को
हम्म
हेलो,
तोड़ने के लिए
मेरी आवाज जा रही है?
गौरव जी, गौरव जी आपसे सवाल है
जी जी पूछिए।
जी। घूम फिर के सभी पार्टियां जो हैं वो बीजेपी पर आ रही हैं और कह रही हैं कि संदेश खाली में बीजेपी करवा रही है, ये सभी जो पूरा घटनाक्रम हुआ है ये बीजेपी करवा रही है, ये टीएमसी के नेता का कहना है।
देखिए, संदेश खाली की आवाज तो पूरा देश अब सुन रहा है।
हम्म
वहां की महिलाओं ने साफ कहा कि यहाँ पर तृणमूल को छोड़ करके और कोई पार्टी का अस्तित्व ही नहीं है।
हम्म
वो लोग तृणमूल को ही वोट देते हैं और यहाँ तक कि तृणमूल को ही वोट देने पर मजबूर हैं।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन उनके साथ दुर्भाग्य ये है कि वो हिंदू हैं, इसलिए उनके साथ इस प्रकार का भेदभाव किया जाता है।
हम्म
और उनके अत्याचारों का की दास्तां तो आ, सिर्फ एक संदेश खाली नहीं, पूरे पश्चिम बंगाल में न जाने कितने संदेश खाली है।
हम्म हम्म सर, मणिपुर मणिपुर मामले पर आपने क्या किया?
यदि कायदे से जांच की जाए तो तृणमूल कांग्रेस ने पूरे पूरे पश्चिम बंगाल को,
मणिपुर मणिपुर में जो इतनी बड़ी घटना घटी उसमें आपने क्या किया? ये भी विपक्ष पूछ रहा है।
हाँ पूरा नॉर्थ ईस्ट, बिल्कुल मैं बताता हूँ, पूरा नॉर्थ ईस्ट इस प्रकार की घटनाओं का गवाह है।
हम्म हम्म
और पाँच सौ सड़सठ से ज्यादा इंसर्जेंट ग्रुप्स, उग्रवादी ग्रुप्स वहां पर रहा करते थे और तमाम ऐसी घटनाएं हुआ करती थी।
हम्म हम्म
क्या इतनी जल्दी स्मृति पटल से वो सारी घटनाएं उतर गई, सब खत्म हो गई?
हम्म
ये तो भारतीय जनता पार्टी की चल रही सरकार है जिसने पूरे नॉर्थ ईस्ट को शांति व्यवस्था वहां पर कायम किया और विकास की मुख्य धारा के साथ पूरे सात वाहिनी प्रदेश जुड़ सके,
हम्म
अभी भी मणिपुर जल रहा है, अभी भी मणिपुर जल
चाहे वो मणिपुर हो, नागालैंड हो, मिजोरम हो
हम्म
रहा है।
या फिर आसाम हो।
चल रहा है।
गौरव जी, ममता बनर्जी कह रही हैं कि वहां पर आर एस एस का गढ़ है, वहां पर बीजेपी के लोग हैं, इस वजह से ये घटना हुई है।
देखिए, ममता बनर्जी जी तो इस घटना को स्वीकार ही नहीं कर रही थी।
हम्म
वो तो कह रही थी कि जो महिलाएं बोल रही है मास्क लगा करके वो बाहर की महिलाएं हैं।
हम्म
जब वो भी पटाक्षेप हो गया और जब ये तय हो गया कि हाँ ऐसा अत्याचार उनके साथ हो रहा है, तब वो गिरफ्तार कर रही हैं वहां के लोगों को। और उसमें भी जो मुख्य आरोपी है, जो उनका मेन गुर्गा है, उसको सरकारी संरक्षण प्राप्त है।
हम्म हम्म हम्म
और वहां के तो पुलिस में अपराधी हैं, वहां के तो पुलिस में क्रिमिनल्स भरे हुए हैं जो उनके साठगांठ के साथ इस तरह की घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं।
ठीक है, ठीक है सुमित जी, जी सुमित जी, पहले पहले मैं आपको जी जी समय कम है। सुमित जी, पहले मैं आपको एक बयान सुनाता हूं क्योंकि ये बयान ताजा बयान आया है। ये सी पी एम के जो नेता हैं मोहम्मद सलीम, उन्होंने ये बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि ममता सरकार पर सीधे हमला करते हुए कहा है कि वो राज्य सरकार के मेहमान बनकर वहां पर रह रहे हैं, पुलिस की संरक्षण में रह रहे हैं, सरकार के संरक्षण में रह रहे हैं। मुख्य आरोपी की बात कर रहा हूं मैं। तो आखिर अगर सत्रह लोगों की गिरफ्तारी के दावे सरकार कर रही है तो एक जो व्यक्ति है, एक जो मुख्य आरोपी है, वो कब तक गिरफ्तार होगा? वो गिरफ्तार क्यों नहीं हो रहा है?
आरोपी हो चाहे चार आरोपी हो, आरोपी किसी धर्म या मजहब का नहीं होता है कि हम कोई भेदभाव कर, करेंगे किसी भी चीज में कि तुम हिंदू हो तुम मुस्लिम हो, कुछ नहीं।
हम्म हम्म
अगर कोई आरोपी है तो उसे आरोपी को पकड़ा जाएगा।
हम्म हम्म
पर अभी आरोप लगा है हमको।
तो सर क्या शाहजहां शेख पुलिस की पुलिस के संरक्षण में है या नहीं, सरकार के संरक्षण में है या नहीं, जो बी जे पी का आरोप है?
मैं शीतल जी शीतल जी शीतल जी अभी मैं आपको एक चीज और बता रहा हूँ कि क्या हुआ, भाजपा के कुछ लोग वहां पे प्रतिनिधिमंडल इनका जाता है और वहां पे जाकर के जब पुलिस प्रशासन इन्हें रोकता है तो उसमें एक सिख समुदाय के जो पुलिस वाले थे उनको खालिस्तानी, बांग्लादेशी, पाकिस्तानी इस तरीके से उनके ऊपर आरोप लगाया जाता है।
जी। हम्म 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 हम्म
पुलिस प्रशासन को कहा जाता है आप खालिस्तानी हैं, सिख समुदाय के व्यक्ति को। क्या आप बताइए कि भाजपा की कौन सी नीयत है, क्या कहना चाहते हैं, क्या कराना चाहते हैं?
हम्म सर मेरा सवाल कुछ और था, आप कहीं बात को घुमा रहे हैं।
केवल और केवल पूरे
आपका ये नाम मुख्य आरोपी कहाँ है, किसके संरक्षण में है?
देखिए, मुख्य आरोपी भी पकड़ा जाएगा, जो भी आरोपी है वो पकड़ा जाएगा, चाहे किसी भी पार्टी का हो, किसी भी धर्म का हो, बख्शा नहीं जाएगा।
हम्म
बंगाल के अंदर जो दंगा कराने की प्रयास चल रहा है शेख आपके बंगाल के लिए, भाजपा के लोग लगे हुए हैं, बहुत षड्यंत्र से लगे हुए हैं।
हम्म हम्म
ये मसला कोई अभी का नहीं है, सात आठ साल पहले के चुनाव से पहले भी कर चुका हूँ।
हम्म
चुनावों से पहले हर जगह पे, चाहे बिहार हुआ, बंगाल हुआ, महाराष्ट्र हुआ, जहां जहां इनकी गवर्नमेंट नहीं है वहां वहां इस तरीके के ये लोग प्रोपोगंडा करते हैं।
हम्म
मुझे अच्छा आज आप बताइए, उत्तर प्रदेश के अंदर एक महिला को जला दिया जाता है रातों रात, इसके ऊपर कोई सवाल जवाब नहीं होगा।
हम्म हम्म
हाथरस की घटना है, बहुत बड़ी घटना थी, कितने दिन चली।
हम्म हम्म
मणिपुर की घटना कितने दिन चल रही है। और आपकी एक और क्या नाम है, राजस्थान में उन्नीस महिलाओं के संग जो गैंगरेप हुआ उसकी घटना कितने दिन चलाई?
हम्म हम्म हम्म
मीडिया वालों ने कहीं कुछ है कहीं नहीं। क्यों? मीडिया का ज्यादा चलाएगा भाजपा को लेकर के तो सीबीआई की बहुत चाहिए हो सकता है चैनल के पास, ये भी डर है आज।
ठीक है, ठीक है। जायसवाल जी के पास जाना चाहूंगा। जायसवाल जी, महिलाओं की सम्मान की बात है, महिलाओं की इज्जत की बात है, ये महिलाओं की बात है। आखिर यहां पर ममता सरकार को किस तरह से कदम उठाना चाहिए इस पूरे मामले को लेकर, क्योंकि अभी तक जो उनका कहने का मतलब है वो इस पूरे मामले पर गंभीर नहीं लग रहे हैं।
देखिए महिलाओं के सब, देखिए शीतल जी, सत्रह लोग पकड़े जाने का मतलब कि ये आरोप सिद्ध हुआ और महिलाओं की सुरक्षा जिम्मेवारी ममता दीदी का भी बनता है और जिस सरकार जहां सत्ता में रहती है उसकी जिम्मेवारी।
हम्म
जिस तरह से प्रधानमंत्री लाल किले से बराबर कहते हैं कि महिला की सुरक्षा हमारा प्रथम प्राथमिकता है, बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, लेकिन देखा गया है निरंतर बंगाल तो हो ही रहा है जहां राजनीति किया जा रहा है, लेकिन भाजपा प्रदेशी प्रदेश के सब राज्यों में जिस तरह से महिला उत्पीड़न हो रहा है, उत्तर प्रदेश नंबर वन पे आ गया।
हम्म
तो जिस तरह से उत्पीड़न हो रहा है उसका चर्चा कोई नहीं करता है। जैसे हमारे मित्र बताया मणिपुर का, आज तक मणिपुर में प्रधानमंत्री जी नहीं गए, ब्लू प्रिंट लाने की बात करते हैं, डॉक्यूमेंट्री दिखाने के लिए बंगाल को टारगेट कीजिए, लेकिन अपने हाँ वहां जो अपराधी है उसको तुरंत पकड़ कर अरेस्ट करना चाहिए।
हम्म हम्म
जिस तरह का माहौल बनाने का कोशिश किया जा रहा है भारतीय जनता पार्टी के द्वारा, ठीक है, अपने प्रदेश में भी देखिए झांक कर।
हम्म
आज प्रधानमंत्री गए बनारस को श्रद्धांजलि क्यों नहीं दिया आई I T के छात्रा को, जिस तरह से उसको क्यों नहीं उस पर चर्चा किए, चाहे कितना महिलाओं के साथ वो विजय कुमार गोड़ उनका विधायक जो रेप करता है,
ठीक है, जवाब लेता हूं जल्दी से आपका जायसवाल जी। जी जायसवाल जी, आपका जवाब जल्दी से लेता हूं मैं गौरव जी से। गौरव जी जवाब दीजिएगा।
जी देखिए, बनारस की जो घटना हुई काशी हिंदू विश्वविद्यालय की,
विजय कुमार गोड़,
हम्म
मैं मैं साफ कर देता हूं,
हाँ
हम्म
भारतीय जनता पार्टी की जहां भी सरकारें हैं किसी भी अपराधी को बख्शा नहीं जाता है, वो चाहे कुलदीप सेंगर हो या फिर काशी हिंदू विश्वविद्यालय में जो घटना हुई वो भी संदिग्ध है, अभी
हम्म
तो बुलडोजर चला क्या गौरव भाई?
बहुत स्पष्ट नहीं है, फिर भी पुलिस ने केस लॉन्च किया, उनको गिरफ्तार किया, उनको जेल भेजा।
बुलडो
हम्म
साठ दिन तक, साठ दिन पुलिस ने नहीं किया,
चाहे उत्तर प्रदेश में कहीं भी कोई भी घटना हो, लेकिन यही उत्तर प्रदेश है जहां
हम्म
साठ दिन तक वो लोग चुनाव प्रचार किए मध्य प्रदेश में गौरव भाई, साठ दिन चुनाव प्रचार करके आते हैं, मीटिंग में शामिल होते हैं।
बदायूं में बारह लोग मिलकर के बारह लोग मिलकर के रेप करते हैं और उसके बाद एक पार्टी का नेता कहता है कि चार लोग मिलकर रेप कर ही नहीं सकते और लड़कों से गलती हो जाया करती है। वो दिन भूल गए क्या? आज उत्तर प्रदेश में एक ऐसी सरकार है जीरो टॉलरेंस की, जो जिन, जिन, जिनके कारण माफियाओं की नींद हराम होगी, अपराधी बिल में घुस गए, जमानत तुलवा करके जेलों में चले गए।
सुनिए गौरव मिश्रा जी, साठ दिन तक वो लोग अगर रोड पे छात्र नहीं आते, नेता प्रदर्शन नहीं करते।
ये इस तरह किस तरह की बात करते हैं?
एक एक करके बोलिएगा, एक एक करके बोलिएगा क्योंकि
ये राजस्थान का रेपिस्तान इनको नहीं दिखाई
जी
देखिए शीतल जी,
दिया जब कांग्रेस की सरकार
जायसवाल
इस
थी,
जी दो मिनट रुकिए आप।
बात को घुमाने का जो कोशिश
जनता ने सरकार को पलट दिया,
जायसवाल
किया जा रहा है भाजपा
बदल दिया।
जी दो मिनट रुकिए।
द्वारा,
छत्तीसगढ़ नहीं दिखाई दिया, जनता ने सरकार हटा दिया वहां से।
जायसवाल जी
भाजपा के प्रवक्ता के द्वारा जिस तरह से घुमा के बात किया जा रहा है, वो प्रधानमंत्री का संसदीय क्षेत्र था,
केवल केवल इनको यू पी याद आ रहा है। यू पी में शांति है, यू पी देश की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन चुकी है।
ठीक है, मैं दोनों
यू पी में
प्रधानमंत्री उस बेटी
दोनों को रोकना चाहूंगा, दोनों को
सर्वाधिक निवेश आ रहा है।
के लिए क्या बोले
ये पश्चिम
रोकना चाहूंगा। टी एम सी
आज तक?
बंगाल नहीं
के नेता हैं
और बृजभूषण
है कि वहां का निवेश
सुमित जी, आपके पास आना
शरण सिंह
बंद करके चला गया दिख रहा।
चाहूंगा, दोनों को रोकना चाहूंगा जी।
जो गोल्ड मेडलिस्ट बेटियां थी, बृजभूषण शरण सिंह जिस तरह से।
जायसवाल जी दो मिनट रुके आप, गौरव जी आप भी रुकेगा। सुमित जी आपके पास आना चाहूंगा क्योंकि मुद्दा संदेश खाली का है और बंगाल में आपकी सरकार है, जिम्मेदारी आपके ऊपर है, जिम्मेदारी आपके कंधों पर है, वो कैसे आप निभाएंगे और इंसाफ कब दिलाएंगे, सवाल यह है।
शीतल जी देखिए, इंसाफ बिल्कुल मिलेगा। जो महिला है हमारा पहला कर्तव्य बनता है, क्योंकि वहाँ पे हमारी माननीय मुख्यमंत्री ममता जी कोई भेदभाव नहीं करती, चाहे महिला हो चाहे कोई भी हो।
हम्म
पर आज जिस तरीके से हमारे देश के प्रधानमंत्री बहुत बड़ी बड़ी बातें करते हैं लाल लाल किले में खड़े होकर के, अभी हमारे गौरव भाई बहुत दूर रहते हैं।
सर आप फिर प्रधानमंत्री पर आ गए। सुमित जी मैं मैं बात संदेश खाली की कर रहा हूं, उस पर बताइए ना।
मैं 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 वही कह रहा हूँ, अभी हमारे गौरव अभी हमारे गौरव भाई बहुत बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे कि जिस प्रदेशों में भाजपा की गवर्नमेंट होती है वहां पकड़े जाते हैं।
हम्म हम्म
बनारस के तीन लड़के, चलिए बंगाल में जो जो हुआ वो उसके लिए हम खुद शर्मिंदा है कि हाँ वहाँ पे किस तरीके का कर्तव्य उन्होंने करा है, जिन लोगों ने भी पकड़े जाएंगे फिर बिल्कुल।
हम्म
और बनारस के अंदर तीन लड़कों ने चुनाव से पहले, आप देखिए तीन महीने तक चुनाव करा के आ गए, सब कुछ करा के आ गए, तब जाकर के जब ज्यादा हाईलाइट हुआ तो उठा के अंदर बंद करा जाता है तीन लड़कों को।
हम्म सर, आपको आपको ज्ञात भी है कि महिलाओं ने किस तरह के इल्जाम लगाए हैं टी एम सी के नेताओं पर?
ये है इनकी सरकार।
क्या कुछ कहा है ऑन कैमरा, क्या क्या कुछ कहा है महिलाओं ने?
अरे मैं मैं आपकी बात, शीतल भाई शीतल भाई शीतल भाई मुझे अच्छा एक बात बता दी, पहले बंगाल की तो महिलाओं ने आरोप लगाया है, तो राजस्थान की तो महिलाओं ने आरोप लगाया था, कोई पकड़ा गया, कोई कार्रवाई हुई है?
हम्म
उन्नीस महिलाओं के संग जो रेप हुआ है उसके आरोपी कहाँ है, जिंदा घूम रहे हैं, क्या कार्रवाई हुई है मुझे आप बता दीजिए।
ठीक है, ठीक है, मेरे पास समय नहीं है, मैं इस वक्त यहीं पर रोकना चाहूँगा आप तीनों का, और बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों का हमारे साथ जुड़ने के लिए इस खास पेशकश में और अपना कीमती समय देने के लिए। फिलहाल संदेश खाली में हिंसा लगातार बढ़ रही है, तनातनी बनी हुई है। हालांकि सरकार दावे कर रही है कि इस पर जल्द कार्रवाई होकर उन महिलाओं को न्याय दिलाया जाएगा, लेकिन दूसरी तरफ विपक्ष भी लगातार सरकार पर जो है वो घेरा करके बैठी हुई है। अब देखना होगा कि आने वाले समय में ये पूरा मामला किस दिशा में जाने वाला है। बहुत बहुत शुक्रिया अभी के लिए। फिलहाल आप देखते रहिए Gulistan News.